नमस्कार मित्रों मैं हिमान शोर्मा आप सभी का स्ववत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पॉलिटिन क्लासेज में मित्रों मैं आप सभी के लिए एंविर्मेंटल इस्टिडिश के 50 कोश्चन्स लेके आया हुआ हूँ आपके में ब्रांच में जो सिविल एपीसी के हैं मेकेनिकल सेकेंडियर वालों लिए और फाइनल इयर वालों एपीसी के लिए भी वेनिफिट है तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं यही कारण था कि मुझे इतनी देर में इतनी अर्जन्सी में एलेक्ट्र लाना पड़ा इन्विश टंप्रेचर शुरू करते हैं पहला होता है आपका जो ताफमान दो धीरे धीरे होता है वह होता है आपका कोल्ड में बाकी जो वरसात है हवा है गर्मी है इसमें बहुत फास्ट होती है यह टंप्रेचर बढ़ने से रॉक्स तूटती है हवा के द्वारा जो है rocks का disintegration होता है इस तरीके से हवा के द्वारा transport होता है soil का और किसी भी structure पर हवा जब force लगाती है तो उसके महीन महीन particle soil में तूटना शुरू हो जाते हैं इसलिए cold में हवाएं भी सांत रहती हैं और weathering भी बहुत fast नहीं हो पाती है next question है आपका next question है आपका under the idyllic climatic condition how many times how many centimeter of soil is developed आदर से जलवायू परिस्थितियों में कितने centimeter मिट्टी विक्सित होती है तो आपका यह बताना है कितने centimeter होती है एक दो तीन चार वन टू थ्री फोर तो second question का जो सही answer होगा वो कितने centimeter होगा here one centimeter is the right answer ठीक है यहाँ जो इस वाले question का था इसके पहले वाले उसका मैंने बता दिया सीथ और इसका बता दिया आपका one तो answer याद रखेगा अपना tick करते हुए चलिएगा next question है what is called for the matured soil which are arranged in a series of Jones जोनों की एक सरंखला विवस्थित परिपग मिठी के लिए क्या कहा जाता है soil Jones मर्दाचेत्र soil layers मिठी की परतें soil origins मर्दा च्षितिज या soil benches मरदा bench तो क्या कहा जाता है वह कहा जाता है आपका soil origins या मर्दा च्षितिज next question है आपका what is soil profile मिर्दा की profile क्या होती है या मिर्दा profile क्या है एक cross-sectional view of origins in a soil, मिट्टी में छितिच का एक पार अनुभागी अद्रश्य एक front view of the origins in soil एक मिट्टी में छितिच का सामने का द्रश्य चटानों में छितिच का एक पार का अनुभागी द्रश्य तो मिर्दा profile क्या होता है मिर्दा profile होती है cross-sectional view of origins in a soil किसी भी मिर्दा का छितिच का एक पार का अनुभागी द्रश्य जो है वो क्या कहलाती है मिर्दा profile कहलाती है आप इंगलिस में इसको याद रखें एक cross-sectional view of origins in a soil ठीक है वह कहलाती है आपकी मिर्दा profile नेक्स्ट कोस्चन है फिफ्ट कोस्चन और गैनिक अगरी कल्चर एडवोकेट्स एवाइडिंग दा यूज आफ जैविक जो क्रशी है उसमें किसके उप्योग से बचने की वकारत करती है यह कह सकते हैं किसका उप्योग जैविक जो स्रहित पानी स्टोर्ड वाटर स्टोर्ड वाटर को भी यूज करेंगे सी अप्सन है कटाई में आध्वने आध्वनिक प्रद्योगे किया तो यह भी आपका इससे कोई खास मतलब नहीं है या आप इसको यूज कर सकते हो कटाई से कोई पर फल्यूज नहीं होता है कि फासल पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है और वो करता है कि आपका इसकी होते हैं यह आप से पूछा गया है तो मिट्टी में जो छितित के संख्या होती है 1,2,3,4 इन में से कौन सी होती है तो there are 4 तो here D option is the right answer next question है which origins help to determine the pH of the soil कौन सा छितित जो मिट्टी के pH निर्धायत करने में मदद करता है कौन सा छितित मिट्टी के pH निर्धायत करने में मदद करता है A, B, C, O तो आपके C जो है वो मिट्टी का छितित जनिर्धायत में करता है एक बात ध्यान दखेगा A, B, C, O होता है A, B, C, D नहीं होता है छितित ध्यान दखिएगा तो गरबर नहीं कीजिएगा next है आठवा question what is the called for the mixture of all contents of the soil पहला option है आपका erosion या छरण दूसरा option है सबली मेंसन सबली मेंसन होता है किसी भी चीज़ का सीधे ठोस से हवा में उड़ जाना, air में convert हो जाना C है आपका degradation, degradation मतलब किसी चीज़ की गिरावट होना और D option है आपका looms तो इसमें आपका जो सही answer होगा वो क्या होगा सही answer इसका होगा looms मिट्टी के सभी सामगरी के मिश्रण के क्या है जाता है loom इसलिए आपका loomी मिट्टी जो है एक मिट्टी का प्रकार होता है Why are the treatment of important for us while Why are the treatment of important for us while मिट्टी के लिए छेतर उपचार क्यों महत्मून है To reduce the impact of rain drops on the soil बारिस की बुन्दों का मिट्टी पर प्रभाव कम करने के लिए Maximize surface runoff सतह के अपवाह को अधिक्तम करने के लिए Not treating the upper catchment and proceeds towards the oven outlet उपरी जलग्रहन छेतर के उपचार नहीं करना और एक outlet की और बढ़ना Not storing the surplus rain water अधिसेस वर्सा का जल का भंडारन नहीं करना तो इसमें आपका जो सही answer होगा वो क्या है To reduce the impact of the rain drops on the soil बारिस की बुन्दों के मिट्टी पर प्रभाव को कम करने के लिए हम क्या करते हैं स्वाइल का treatment करते हैं Next है What is the cold for the अब ये बारिस की बुन्दों के मतलब पहले question में बता देता हूँ बारिस की मुन्दों क्या होता है टॉप layer जो है वो बह जाती है जल्दी उसके लिए हम उसका treatment करते हैं कि उसका प्रभाव कम से कम पड़े Next question है What is the cold for the movement of the surface liter and the top soil from the one place and another पर parfait okay его इसको जिए है इसको जब कोई ले जाता है तो क्या कहेंगे उसको आपका कहेंगे की मारदा प्रडूशन कहेंगे क्या कहेंगे मारदा प्रूशन कहेंगे ठीक है यहाँ पर का erosion नहीं कहेंगे क्योंकि यहां पर क्या उन सब आता गई सतही कूड़े की ठीक है तो ध्यान रखिएगा which continues continued trenches are used निरंतर समोच्च खाईयों का उपयोग क्यों किया जाता है to decrease the infiltration of air to decrease the infiltration of air वायू के अत्य सेंदन को कम करने के लिए to enhance the infiltration of air हवा की घुसपैट को बढ़ाने के लिए to decrease the infiltration of water पानी की घुसपैट को कम करने के लिए और to enhance the infiltration of water ठीक है पानी की घुसपैट को बढ़ाने के लिए इसका हिंदी वर्जन है जो मैं बोल देता हूँ पानी की घुसपैट को या पानी को अंदर आने से बढ़ाने के लिए तो ग्यारा के क्या अप्सन होगा नियंतर समोच खाईयों का प्रियोग क्यों करते हैं इसलिए करते हैं क्योंकि हमें इंफिल्ट्रेशन बढ़ाना होता है इसलिए समोच खाईयों का प्रियोग करते हैं तो enhance the infiltration of water next question है what is used to convert the wasteland into the agriculture lands बंजर भूमी को क्रस भूमी में बदलने के लिए किसका उप्योग किया जाता है बंजर भूमी को क्रस भूमी में बदलने के लिए किसका उप्योग की जाता है चेक डेम्स का water purifier का rain harvesters का या ग्रेडो नीच का ठीक है तो किसका उप्योग किया जाता है यह पूछा गया है आप से कि आप जो है किसका उप्योग करेंगे तो हम जो उप्योग करेंगे soil में वो उसका करेंगे आपका चेक डेम्स जलसूधक वार्सर वर्सा हर्वेस्टर या ग्रेडो नीच तो हम करेंगे ग्रेडो नीच का उप्योग करेंगे किसका करेंगे ग्रेडो नीच का उप्योग करेंगे यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए clear है यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए ओके तेरवा question है आपका what is noise noise क्या होता है soar क्या होता है desirable sound undesirable and unwanted sound undesirable and unwanted sound undesirable and unwanted sound तो आपका soar क्या है या आपका noise क्या है तो noise जो है वो undesirable and unwanted sound है ना तो हमें जरुवत है और ना ही हमें उसकी जो है इच्छा है ठीक है तो आवांचित और आवांचित धनी है ठीक है next है in which unit sound is measured बहुत आसान question है धनी को किस काई में मापा जाता है किलोमीटर पासकल किलोग्राम डेसिबल तो इसको मापा जाता है हमें डेसिबल में sound को किस में आपते हैं डेसिबल में और डेसिबल की लिखते कैसे हैं इस तरीके से आपको डेसिबल लिखा जाता है डीबी में B capital होगा और D आपका इसमाल में होगा नेक्स question है आपका What is the liters of threshold for hearing? Threshold चैसा मतलब है एक limit तो सुनने की सीमा का डीबी में κα्या Unit है उसकी सुनने की सीमा का डीबी में Unit क्या है तो उसकी Unit 0, 10, 50, 100 तो सुनने की जो सीमा है उसकी डीबी में यूनिट कितनी है सुनने लिपी में tatsächlich है फिक है जो सुनने की सीमा है उसके db में यूनिट कितनी है सुन ये ध्यान रखेगा आप लो next है what is the db of threshold pain दर्द की सीमा की value क्या है दर्द की सीमा की value क्या है तो आपकी जो value है दर्द की सीमा की 100, 110, 120, 140 जैसा मैं db में ही बता रहा हूँ तो db में जो दर्द की सीमा की यूनिट है वो क्या है d146 146 ओके दर्द की सीमा की next आपका question है 17th question है what at what decibel instantaneous rupture of membrane hypens किस decibel पर जिल्ली का ततकालिक तूटना होता है तो ततकालिक तूटना कित्ते पर होता है 1120, 114,500 पर तो मैंने अभी बता है जो दर्द होगा 146 पर और तूटेगा कितने पर ततकालिक तूट जाएगा 1100 पर जिल्ली का तूटना मलता आपने सुना होगा कान के परदे फट गए तो उस तरीके से जो membrane है उसका तूट जाना next है what is the ambient noise level residential one during night time on during night time यह on है one नहीं है यहाँ पर इसको on कर लिजेगा यह one गलती से लिग गया होगा what is the ambient noise level in the residential during the night time रात के समय आवासी में परिवेशी सोर का इस्तर क्या है 40 dB, 45 dB, 50 dB, 55 dB तो इसमें कितना है इसका 45 dB is the right answer next question है आपका 19th question है what is the, what is called for the temporary hearing locks अस्थाई सोर्वण हानी के लिए क्या कहा जाता है अस्थाई कान का दर्द अस्थाई सुनने की सुनवाई समस्या अस्थाई सीमा सिफ्ट अस्थाई सुनवाई सिफ्ट temporary earpain temporary hearing problem temporary threshold shift और temporary hearing shift तो क्या कहा जाता है वो कहा जाता है अब temporary threshold shift मतलब उसकी आपके सीमा जो आइस्थाई जो सर्वन होता है उसकी हान हो जाती ही जब आप उंचा सुनने लगते हैं बोलते हैं ने उंचा सुन रहा है बहुत तेज बोलना पड़ता है इसको आइस्थाई जब धीरे धीरे वो रहता है ट्रेन का ड्रा हो जाती है next question है 20 question what is the permissible noise limit of 120 db what is the permissible noise limit of 120 db तो इसमें 30 minute, 2 minute, 1 minute और 30 second 120 db की जो आवाज है वो आप कब तक सुन सकते हैं तो आप 30 second तक सुन सकते हैं next है उसके बाद आपको दर्द होने लगेगा और फिर जो है दिक्कत बलतेने लगेगी add what level so I am become the physical pain 120 db की यहाँ पर यह 120 db हिंदी इसकी गलत है कि किस किस level sound की level पर हमें physical pain होने लगता है दिक्कत होने लगती है वह पूछा है तो above 50 db above 70 db above 80 db above 100 db तो कितने पर हमें दिक्कत होने लगती है तो हमें दिक्कत होने लगती है 80 db पर कितने पर होने लगती है 80 db पर आपको परेसानी होने लगती ह आपको चर्चरापन होने लगता है What of the following sound is pleasant to our ears Heavy machinery भारी मसीनों का आवाज हमें अच्छी लगती है transportation, equipments की आवाज हमें अच्छी लगती है, परिवहन उपुराण की loud noise की अच्छी लगती है, जोर सोर की अच्छी लगती है, music की अच्छी लगती है कहा जाता है कि हम वो सुनना चाहते हैं जो हमारे मन को अच्छा लगता है कभी-कभी आप सुनते होंगे कि माहोल के हिसाब से आपको sound अच्छी लगती है कभी-कभी आपको side songs बहुत अच्छे लगते हैं कभी-कभी आपको पंचावी सांग्ज बहुत अच्छे लगते हैं तो यह एक्मक्विर का फरक होता है कि आपका जो नेचर है उस टाइम पर पर अपकी आप जो सोचते हैं आपका जो दिल सोचता है मन सोच रहा है वह किस टाइप से उसका है भहे उस हिसाब से आपका साउंड की जो है वो आपको अच्छी लगती है खराब लगती है लेकिन इस विसाब से हमें एक नॉर्मल अगर भासाई की बात करें तो आपका इसका सही एंसर होगा म्यूजिक या संगीर ठीक है नेक्स्ट है वाइल लाइफ फेशेज वाइल लाइफ फेशेज मोर प्राब्लम दैन ह्यूमान्स दू द्वन प्रदूशन के कारान वन जीवों को मनुस्य की तुलना में अधिक समस्याओं को सामना करना पड़ता है क्योंकि जानवर पर निर्भर होते हैं तो आपको ज्याद नौइस पर ध्वन औपर क्रियाओं और व्युभार पर तो वो ज्यादा तर निरभर किस पर होते हैं ध्वनिव करiejबार होते हैं जब ध्वनिया अउत्ति हैं अपने जानवर को देखा होगा आप कोई ध्वन होने लगते हैं ठीक है rap Music ti-adece नेनि फंड़मेंटल वेज इन जल्दी जल्दी मैं question को आपको बता रहा हूँ क्योंकि time बहुत ज़्यादा नहीं है which is the best way to control noise pollution among the four fundamental ways चार मूलभूत तरीकों में से धन प्रोजोंसन को नियंतरिक करने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है reduce noise level at the source, stroke पर source को कम करें block the pain of noise, sore का रास्ता अवरुद्ध करें increase the path length, path की लंबाई बढ़ाएं protect the recipient, पराप्त करता को सुरक्षित रखें तो इसमें आपका जो सही option होगा, वो क्या होगा reduce noise at the source, source पर जहां से source क्या होती है जहां पर source का main source होता है, जहां से sound जो है वो उत्पन हो रही हो तो reduce the noise at the source, source पर हम noise को क्या करेंगे, कम करेंगे how many, how can we reduce the noise in the industries, how can we reduce the noise in the industries हम उद्ध्योगों में source को कैसे कम कर सकते हैं, by not using the heavy machinery भारी मसीन का उपयोग ना करने से, by using the rigid sealed inclosures कठोर seal बंद बाड़ों का उपयोग करने से, by using the more robotics अधिक robotics का उपयोग करने से, by reducing the production of the industry, उद्ध्योगों के उत्पादन को कम करने से तो हम किस तरीके से industry में source कम कर सकते हैं, तो वो आपका सही option इसमें क्या होगा कठोर seal बंद बाड़ों का उपयोग करके, या rigid sealed enclosure का उपयोग करके ठीके, next question है आपका, what is the main source of the vehicular noise, वाहन के सूर का मुख्य स्रोत क्या है high speed, vehicles tire, footpath पर वाहनों के tire के आवा जाही ठीके, उसके बाद कम दबाव और इंधन engine, fuel engine, तो आपका क्या option इसका सही होगा तो movement of the vehicle tire on the pavement, movement of the vehicle tire on the pavement is the right answer, ओके तो इसका सही answer क्या होगा, movement of the vehicle tire on the pavement next question है आपका, which of the following is a way to reduce the traffic noise in the highway निमलिखित में से कौन सा राजमार्ग याता है आपके सूर को कम करने का एक तरीका है तो इसका जो सही answer होगा, वो क्या होगा what is the best way to reduce the noise pollution around the houses, घरों के आसपास के ध्वनी प्रदूशन को कम करने का सबसे चेतर तरीका क्या है the threshold, all noisy machines, सभी सोर मसीनों को फेकना, built or noise resistant, sealed across the house, पूरे घर में एक सोर प्रतरोधी ढाल का निमार करना use of earbuds to reduce the noise, सोर को कम करने के लिए एरबट का उप्योग, planting the tree around the houses, घरों के आसपास पेल लगाना ठीक है, तो इसका सही उत्तर क्या होगा, इसका सही उत्तर होगा, घरों के आसपास पेल लगाना ओके, next question है, in order to reduce roadside noise, which of the following product Australian government design आस्टेली सरकान ने सडक के किनारे सोर को कम करने के लिए निमलिखित में से कौन सा उत्पात तयार किया है sound tube तयार किये है, earbuds तयार किये है, noise repellent तयार किये है, ध्वन तयार किये है, कान की कलियां या earbuds तयार किये है या सोर विकर सक तयार किये है, तो Australian government में, आस्टेली सरकान ने noise pollution पर क्या तयार किया है, ध्वन तयार किया है next question है आपका, what is used during sleep, in order to avoid noise pollution ध्वन परण से बचने के लिए निजन के दोरां क्या प्रयोग किया जाता है, मुखावटा प्रयोग किया जाता है, ear plug प्रयोग किया जाता है, mask, ear plucks, cotton shirts and jackets तो इसमें से किसका उपयोग किया जाता है जब हमें रात में हम सोते हैं तो sound हमारे कानों पर प्रुभाव न डाले उसके लिए हम किस चीज का प्रियोग करते हैं तो हम ear plucks का प्रियोग करते हैं ear plucks का मतलब यह नहीं है कि जो कांड में जो songs गाने काते हैं वो नहीं होते हैं earplugs earplugs होते हैं जो आपने लोगों ने देखा कुछ लोग रूई लगा के सोते हैं चाहे वो खराटों के वज़े से दूसरे के या फिर जुनको sounds की problem रहती है थोड़ी से आवाज से जग जाते हैं बहुत लोगों ने आपने लेखा आई cover आते हैं जो लोग लाइट जला के सोने के आदी होते हैं वो आई cover लगा के सोते हैं ठीक है 32 अच्छी इस्तिति में कार किस प्रकार कम प्रदूशन का कारण बन सकती है इट गोज हाई स्पीड या उच गति में जाता है होती है इट गिव सेफ्टी या सुरक्षा देती है इट वाइट मफलर चगिंग डाउन दा स्ट्रीट या मफलर की सड़कों पर चटकने से बचता है ठीक है तो यही है इट वाइट मफलर चगिंग डाउन दा स्ट्रीट ओके, next question है, 33, which of the following way reduce the noise pollution, निमलिखित में से कौन सा तरीका धन प्रदूशन को कम करता है, turn the loud voice, loud device चालू करें, turn the white noise, सफेद सोर चालू करें, use the old engine vehicles, पुराने engine वाले वाहनों का अपयोग करना, या breasting crackers पटा के फोरना, ठीक है, तो यहाँ पर जो सही answer होगा, वो क्या होगा turn the white noise, turn the white noise, white noise मतलब pleasant noise है ना, pleasant, मतलब बहुत ज़्यादा दिक्कत ना करें, उस टाइप की सोर हम जो है, प्योग करेंगे, चौता है, 34th question है, which of the following steps can take by government in order to reduce noise pollution, धन प्रदूसन को कम करने के लिए, सरकार द्वारा निमलिखित में से कौन सा कदम उठाया जा सकता है, enforcement of all noise law, सभी धनी कानूनों का प्रवरतन या उनका लागू करना, ठीक है, तो इसमें जो सही answer होगा, वो क्या होगा, enforcement all noise laws, हम जो noise के regarding जो भी rule है, जो भी सरकार के rule है, वो हम लागू नहीं करते हैं, आप लोगों ने देखा होगा, noise को लेके, चाहे वो DJ का हो, चाहे वो माइक्स की आवाज हो या पार्टियां हो, इस तरीके की जो noise की आवाज आती है, sound की, उस पे government का control तो है, कि आप इतने बज़े तक बजा सकते हैं, इसके बाद नहीं कर सकते हैं, लेकिन वो चीज लागू नहीं हो पाती है, बस ओ noise, विमान के सोर को कम करने के लिए सबसे अच्छा तरीका कौन सा है, by using the shield around the aircraft, by using the quitter jets engine, by using the heavy propellants, by using the white paint, तो विमान के चारो और ढाल का उपयोग करके, विमान सांत जेट का engine का उपयोग करके, भारी प्रनोदक का उपयोग करके, या सफेद रंग का उपयोग करके, तो विमान के jet engine से ही बहुत ज़्यादा सोर होता है, और वो भी जब वो take off कर रहा होता है, या आपका landing कर रहा होता है, ठीक है, what is the use during the sleep, in order to avoid noise pollution, ध्वानी प्रोदूशन से बचने के लिए, नेन के दवरान क्या प्रियोग किया जाना चाहिए, तो ये मैंने आपको बता दिया इसका सही answer क्या होगा, ये एक question copy भी हो गया है, तो कोई दिक्कत नहीं है, why the burning of waste is not acceptable, practice of the solid waste management, कचरा जलाना ठोस अपसिष्ट प्रवंधन, सिकी सिविकार प्रथा क्यों नहीं है, because it is very costly, क्योंकि या बहुत महेंगा है, because it requires modern technology, क्योंकि इसके लिए आधनिक तक्निकों की य और सकता होती है, because it causes several environmental issues, या कई पर्यावरनी मुद्दों का कारण बन सकता है, because it requires lot of space, इसके कारण बहुत जगे की आवसकता होती है, तो 37 का जो answer है, वो क्या है, या पर्यावरनी मुद्दों का कारण बन सकता है, उसका region क्या है, आप जब कच्रा जलाते हैं, तो कच्रा म बहुत सारी gases निकल सकती है, जो atmosphere के लिए, और human के लिए, और animals के लिए, बहुत ज़्यादा खतरनाख हो सकती है, तो या environmental कारण बन सकता है, next है आपका 38 question, what plan should we make the disposal of the solid waste, होस करशरे के निप्टान के लिए हमें क्या योजना बनानी चाहिए, integrated waste management plan, एकिकरत अपसिष्ट प् पुनर्चक्रन, reducing the waste management plan, अपसिष्ट प्रबंधन योजना को कम करना, use of waste management plan, अपसिष्ट प्रबंधन योजना को उपयोग करना, तो इसमें आपका जो सही उत्तर होगा, वो क्या होगा, एकिकरत अपसिष्ट प्रबंधन योजना, integrated waste management plan, integrated waste management plan is the right answer, next है 39 question, the term municipal solid waste is used to describe which kind of solid waste, नगरपाली का ठोस अपसिष्ट, सब्द का प्रियोग, किस प्रकार के ठोस अपसिष्ट का वर्णन करने के लिए किया जाता है, hazardous, विसाक्त, toxic, non hazardous, गैर खतननाक, और non toxic, गैर विसेले, तो इसका जो सही उत्तर होगा, वो क्या होगा, hazardous is the right answer, hazardous is the right answer, next आपका 40 question है, how many main components are are there integrated waste management, एकिकरत अपसिष्ट प्रवंधन में, कितने मुख्य घटक है, 1234, तो कितने मुख्य घटक है, उसमें हैं, आपके 3 more घटक है, 3 घटक हैं, तीन घटक हैं, उसके, next question है, आपका, which of the integrated waste management is reduced on individual level, व्यक्तिकत, इस तर पर कौन सा एकिकरत अपसिष्ट प्रवंधन कम कि जाता है, तो इसका जो सही उत्तर होगा, वो क्या होगा, आपका ए स्रोत में कमी, next time, 42 question, which of the following can be recycled many times, निमलिखित में से किसे कई बार पुरनर नवीनी करण किया जा सकता है, प्लास्टिक लकडी, कार्वनिक पदार्स, एलमुनियम, किसको पुरन नवीनी करण किया जा सकता है, ना तो हम प्लास्टिक को कर सकते हैं, कई बार, ना ही प्लास्टिक को कर सकते हैं, लेकिन लकडी को रिसाइकल बहुत जादा नहीं कर सकते, यह कादबार उसको यूज कर सकते है, जब उसके हम कोई structure बनाते हैं, और organic materials carbonic पदार्थ का भी नहीं कर सकते, तो एलमुनियम इसका रीजन है कि इसमें बहुत प्रकार के बहुलक के रेजिन होते हैं डिफरेंट टाइप्स पॉलीमर रेजिन होते हैं जब हम उनको जलाते हैं तो वह बहुत ज़्यादा पॉलीशन क्रियेट करते हैं और कारबन मोनो आकसाइड बहुत ज़्यादा मात्रा में उठ्सर्जित होती हैं निकलती है ठीक है एसक्रीड होती है नेक्स्ट कोश्चन है how many key characteristics of the municipal sanitary landfill are there नगरपाली का sanitary landfill में कितनी प्रमुख विसेशताएं है 1, 2, 3, 4 तो नगरपाली का how many key characteristics of the municipal sanitary landfill are there नगरपाली का sanitary landfill के कितनी प्रमुख विसेशताएं है 1, 2, 3, 4 तो there are 3 C option is the right answer Next is how does the organic material in buried solid waste will decompose दबे हुए ठोस कच्रे में कार्बनिक पदार्थ कैसे विक्टित होगा बाइदा action of oxidation, oxygen की क्रिया द्वारा बाइदा action of microagronium, sochum, जीवों की क्रिया द्वारा बाइदा flows of flow of water, पानी के प्रवाहा द्वारा बाइदा soil particle, मिट्टी के कणू द्वारा तो 45 question का सही answer क्या है जो जब कच्रा दब जाता है तो उसमें कार्बनिक किसके द्वारा बिक्टित होता है आप जानते हैं जैसे उसमें कीडे लगते हैं और यह छोटे-छोटे बारिक-बारिक जो हम नगनाखों से नहीं दिखाए देते हैं उनको बोलते हैं माइक्रो अर्गनिजम और उसके द्वारा सुच्म जीयों के क्रिया द्वारा वह विग्टित हो जाता है ठीक है इसी तरीके से इसी इनहीं के द्वारा हम बर्मी कंपोस्ट का भी निर्माण करते हैं करते है अगर आपसे पेपर में पूछा जाए वर्मी कंपोस्ट करका निर्मान के सिस्थ होता है तो केचुओं के द्वारा होता है ठीक है वो भी एक फिरकार ही डीकश्ट है तो बर्डr और परिचालन की स्थितियों में इस्थितियों के तहट एक उचित रूप में भट्थी में नगरपालिका के ठोश अपसित को जलाने के प्रक्रिया को क्या कहा जाता है देखिए जैसे हम कोई नगरपालिका में कोई कीज है ठीक है उसको हम ऐसी तरीके से किसी जैसे नगरपाले का जो कुड़ाई कठा करते हैं वो ले जाते हैं और उनको जलाना ही है तो वह किस तरीके से जलाएंगे बहुत अच्छी तरीके से अगर जलाते हैं उचीत रूप में और एक इस्पेसल भट्थी में डिजाइन कर किया प्रक्रिया क्या कहलती है पहला ऑप्सन है लैंड फिल दूसरा रेसाइकलिंड पुन्चक्रन तीसरा वर्मी कमपोस्टिंग वर्मी कमपोस्टिंग एस सब जलाने की बात आहीं है तो इसको बूलते हैं भशल लेंसिंटिया जाता है और जब हम किसी चीछ को जलाते हैं अ कच्रे से अलग करके बाद में उसको incinerate किया जाता है ठीक है नेक्स कोशन है वाइदा रेसाइकल पेपर इस बैंड फार यूज इन फूड कंटेनर उन्हार नवीनी करन कागज को खादी कंटेनर के उपियोग के लिए प्रतबंधित क्यों किया गया है क्योंकि या संदूसन पैदा करता है क्योंकि या बहुत सारे इस्थान बनाता है क्योंकि कागज का उपियोग के वल एक पर किया जाता है विकाज पेपर इस वेरी थिक एंड कैन नाट कवर फूड कंटेनर क्योंकि कागज बहुत मोटा होता है और खादी कंटेनर को ढग नहीं सकता है ठीक है तो 47 का जो सही उत्तर होगा वो क्या होगा क्योंकि हम वाई क्योंकि विकाज इट क्रिएट कंटामिनेशन बाइविच विक्टित होगा यहाँ हम फूड कंटेनर में इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ कंटामिनेशन न प्पैदा करता है इट क्रिएट कंटामिनेशन ठीक है तो इसका एंसर जो है वो करेक्ट होगा एंसर is the right answer 47 का नेक्स्ट क्वेशन है आपका 48, how does the organic material in the buried solid waste will decompose, दबे हुए ठोज कच्रे में कार्बनिक पदार्थ कैसे विक्टित होगा, by the action of oxidation, अक्सी करन क्रिया द्वारा, by the action of microorganism, सुचम जीवों की क्रिया द्वारा, by the flow of water, पानी के प्रवाह से, by the soil particle, मिट्टी के कणो द्वारा, ठ ठीक है, next question है आपका 49, when did the Indian forest are stabilized, भारत वन अधिनियम के स्थापना कब हुई थी, भारत वन अधिनियम के स्थापना कब हुई थी, यह पूछा गया है, तो 1911 में, 1914 में, 1925 में, 1927 में, तो भारती अधिनियम, भारती forest अधिनियम की स्थापना जो है, या Indian forest act की जो स्थापन है, वो हुई थी, 1927 में, 1927 में, भारती वन अधिनियम के स्थापना की गई थी, जिसमें हम वनों के रक्षण के लाए, बनाते हैं, और एक चीज, वन को कटाई के लिए, रोकने के लिए, जो सबसे बड़ा जो अभियान चलाया गया, वो सुन्दरलाल बहुगडा के द्व इन 1972, विच एक्ट फॉर्मड इन इंडिया, तो प्रोटेक्ट दा वाइल्ड लाइफ ऑफ इंडिया, 1972 में, भारत के वन जीवों की रच्छा के लिए, भारत का कौन सा अधिनियम बनाया गया, इंडियन फॉरेस्ट एक्ट वन अधिनियम, वाइल्ड प्रोटेक्शन ठीक है, तो यहाँ पर यहाँ का लेक्टर मेरा यहाँ समाख्त होता है, हो सकता है थोड़ी सी साउंड की प्राबलम रही हो, आस पास की जो साउंड सा रही हो, उसके दिक्कत रही हो, उसका रीजन है कि मैं आज एमर्जनसी में बाहर बैट के लेक्टर बना रहा हूं, वैस के लिए लेक्टर बनाया क्योंकि EPC वाले बच्चे बहुत परेसान हो रहे थे, उनको देखते होए अब उन लोगों का कोई चैप्टर नहीं बचा है, एक चैप्टर थोड़ा सा अगर आएगा Environment Impact Assessment उसको वो थोड़ा सा कर ले, बाकी जो Environmental Studies के स्टूडेंट है, मेकेनिकल वाले उनके लिए मैं इसमें एक दो लेक्टर आओंगा, अभी थोड़े दिन उनका पेपर अभी काफी टाइम है, तो उनके लिए लेकर आओंगा और बहुत जल्दी उनका स्लेबस भी समाप्त कर दिया जाएगा, और बाकी रक्षा बंधन का पर्व और तेवहार के लिए अभी आने वाला है आपका, उसके लिए माम आपको बहुत हर्दी बधाई देते हैं, और हम ये चाहते हैं कि इसी तरीके से जो देश जो है, उसमें हमारी महिलाओं की इज़त जो है, वो लगातार बनी रहे, महिला सुरक्षा में देश हमेशा टॉप पे रहे